Hey guys, good morning. तो आपका स्वागत है मेरे इस नए blog के साथ। मम्मी गई है अल्मोड़ा, का बज रहा है साढ़े दस और आज दीदी लोग भी जा चुके हैं हल्द्वानी को because उनका पेपर है। तो गाइस घर पे हैं मैं, छोटा भाई एंड पापा। बाहर से आ चुकी है बहुत प्यारी सी धूप एंड ब्रेकफास्ट एंड लंच बन चुका था, पापा और छोटे भाई ने बनाया। तो लंच तो मैंने कर लिया था गाइस एंड अब करना है घर का काम। मुझे धोने हैं बर्तन और करना है उसके बाद थोड़ा साफ़ सफाई एंड ट्यूशन के बच्चे आने वाले हैं गाइस, तो पढ़ाना है ट्यूशन के बच्चों को। पहले सबसे पहले काम करते हैं, धोते हैं बर्तन। वो यहाँ पर को लग चुका है इतने ज़्यादा बर्तन का ढेर और सबसे पहले धोते हैं बर्तन। कभी कभी घर पे कोई होता नहीं है तो गाइस हर कुछ करना पड़ता है। तो सबसे पहले करते हैं बर्तन की स्टार्ट धोने का। सुबह लंच किया था तो बर्तन हो ही जाते हैं, लग ही जाते हैं। घर पे अगर मम्मी लोग और दीदी लोग ना हो तो पता लगता है कि कितना काम करना पड़ता है गाइस घर पर। बर्तन धोना बहुत टफ लगता है मुझे एंड कपड़े धोना, दो चीज़ मुझे सबसे टफ लगती है, एक बर्तन धोना और दूसरा कपड़े धोना। और सबसे एक कठिन काम लगता है मुझे वो है आटा गूंदना। रोटी तो बना लेता हूँ गाइस, सब्जी भी बना लेता हूँ, बस सबसे मेन इंपॉर्टेंट जो है आटा गूंदना मुझे इतना टफ लगता है। कोई बात नहीं गाइस, करवा लेंगे किसी ना किसी भाई या फिर पापा से गुदवाऊंगा आटा। तो सबसे पहले करते हैं बर्तन साफ करते हैं। तो गाइस अब बची है लास्ट प्लेट, इसको भी फटाफट से धो लेते हैं। गाइस तो ठंडों का टाइम है ना, तो पानी इतना ठंडा हो रहा है, इतना कोल्ड लग रहा है, हाथों पे इतना ठंडा लग रहा है जैसे कोई बर्फ का पानी छू लिया हो हाथों पे। तो गाइस सारे बर्तन मैंने धो लिए हैं एंड अब करते हैं थोड़ा गैस की साफ़ सफाई। जब तक साफ़ सफाई ना हो ना तो अच्छा भी नहीं लगता है घर पे, जब ऐसा लगता है कि कुछ ना कुछ अधूरा काम है। तो गाइस सबसे पहले करते हैं गैस की साफ़ सफाई।
मैं तेरी आंखों में उदासी कभी देख सकता नहीं, तुझे खुश मैं रखूंगा सोहणिया। मैं तेरे होठों पे खामोशी कभी देख सकता नहीं, सारी बातें मैं सुनूंगा सोहणिया।
तो गाइस फाइनली बर्तन और सफाई तो हो चुकी है, अब थोड़ा सही लग रहा है, आपको दिखाता हूँ।
तेरे दिल से कभी खेलूंगा।
तो गाइस कितनी भी सफाई कर लो ना, बट फिर भी अपने हाथों की सफाई मुझे बिल्कुल नहीं लगती कि मैंने कि मतलब सफाई हो चुकी हो, बट इतना ही है, इतना ही कर सकता हूँ। तो गाइस इतना ही हो सकता है। एंड अब तो करना है मुझे यहाँ थोड़ा कमरा थोड़ा सा बिखरा सा है, तो कमरा फटाफट से करते हैं, इधर भी सफाई करते हैं, जो जो बिखरी चीज़ है उसको फटाफट से सही जगह पे रखते हैं। गाइस फाइनली इस रूम की सफाई तो हो चुकी है एंड अब आपको दिखाता हूँ अब कैसा लग रहा है। तो गाइस कुछ ऐसा लग रहा है सफाई होने के बाद। वाले रूम पे आया, वाले रूम की दशा इतनी गंदी हो रही है ना, देखो इतना गंदा। अब मुझे सबका सफाई करना पड़ेगा, तो फर्स्ट जल्दी से इसको करते हैं फटाफट से।
मैं साया बन के साथ तेरे रहना चौबीस घंटे, मैं रहना चौबीस घंटे। मैं आंखों से चुरा लूं जाना तेरे जो भी गम थे, मैं तेरे जो भी गम थे। मेरी बाहों में आके तू जाना नहीं,
एक रूम और ये थोड़ा सा यहाँ पे बिखरा सा हुआ है, फटाफट से इसको भी करते हैं सही।
तेरे दिल से ना कभी खेलूंगा, सारे राज अपने मैं तुझको दे दूंगा। मेरी जान तूने मुझको पागल है किया, मेरा लगना ना जिया तेरे बगैर, तू मान मेरी जान।
फाइनली गाइस सफाई हो चुकी है एंड दीदी लोग सुबह चले गए थे सात बजे, उस टाइम पे मैं सोया था तो मुझे पता भी नहीं चला कि कब गए वो लोग घर से। उनको जानता हल्द्वानी, उनका है पेपर, और अब आने वाले ट्यूशन के बच्चे, तो पढ़ाते हैं थोड़ी देर ट्यूशन के बच्चों को, then उसके बाद मिलते हैं आपको थोड़ी देर पे। तो ओके गाइस, तो गाइस शाम का बज चुका है पाँच और हम जाने वाले हैं सेठी पुल और आपको दिखाते हैं वहाँ पे कितना ज़्यादा अच्छा लगता है गाइस। तो चलते हैं फटाफट से और आपको वहीं जाके दिखाते हैं सरप्राइज़। तो गाइस हम जा रहे हैं सेठी पुल और अभी तो हम दो हैं, बाइक एक ही है गाइस अभी तो एडजस्टमेंट करना पड़ेगा, हम एक में तीन लोग जाएंगे और आपको दिखाएंगे वहाँ के सेठी पुल कितना मस्त है गाइस। तो आप देखना आज सेठी पुल वहीं जाके दिखाते हैं आपको सीधे ब्लॉग पे। फाइनली गाइस हमारा तीसरा दोस्त भी यहाँ पे आ चुका है और और अब अब हम जा रहे हैं सीधे सेठी पुल को। तो जाते हैं फटाफट से और आपको दिखाते हैं सेठी की सबसे लंबी पुल। बोला गया है कि इंडिया में मतलब शायद नंबर वन पे आती है इस पुल का नाम, बहुत लंबी पुल है।
गाइस आज तो तीन लोगों को जाना पड़ रहा है हमें, कभी कभी दो तीन बाइक हो जाती है, पर कोई बात नहीं, आज एक ही बाइक पे जाते हैं। और ठंडा भी बहुत हो रहा है तो थोड़ा गर्म भी होगा। तो हम पहुंच चुके हैं सिटी की सबसे लंबी पुल। तो गाइस आपको दिखाते हैं पुल का नजारा।
ओ मेरे रांझे बता दे मेरी गड़बड़ी, कर ले मुखबरी ना कर जोरा जोरी। ऐसी प्रीत मेरी है निगोड़ी चुलबुली, करे जो झकझोरी क्यों ना। सूरज की किरणें आने दे आने दे मेरे में।
यहाँ पे बहुत ठंडा और था तो मैंने डाल ली है टोपी। और गाइस हम तो फाइनली हम पहुंच चुके हैं सिटी की इतनी मस्त पुल। गाइस India no.one लंबी पुल है हमारी यहाँ की बेतालघाट की सिटी की। तो आपको दिखाते हैं इसको पूरी कितनी लंबी है। कम से कम बाइक में आने में यहाँ पे हमको कम से कम लगा पाँच मिनट। मैंने वीडियो थोड़ा शॉर्ट करी एंड अगर पैदल आएंगे तो शायद दस से पंद्रह मिनट तो लग ही जाएगा गाइस। और दिखाते हैं आपको इतनी मस्त जगह, इतनी मस्त, क्या ही बताए, कोई वर्ड ही नहीं है गाइस बोलने के लिए। तो ये है कमल और ये है चारू। तो गाइस दिखाते हैं आपको इस लंबी पुल का पूरा, आप देख सकते हैं यहाँ पर से कितनी लंबी है, आप आगे तक भी नहीं दिख रही है, इतनी लंबी है कि लास्ट ये पहुंची है वो वहाँ तक। तो गाइस आप ज़रूर आना है सर और देखना कि कितनी मस्त है, क्या फील आता है गाइस यहाँ पर से। एक तो इसमें आपको दिखाता हूँ थोड़ा और पास से, इसके जस्ट नीचे एक तो है कोसी, कोसी नदी। तो गाइस जब अगर हम वहाँ पे जाएंगे तो आपको दिखाएंगे ज़रूर। तो गाइस जब वहाँ पे जाएंगे नीचे इधर पे अगले vlog में अगर नीचे जाएंगे तो गाइस पक्का आपको यहाँ पर को पास में जाके दिखाऊंगा कि यहाँ पे से कितना मस्त लगता है। और यहाँ पे है खेती कोसी के साइड बगल पे, एंड आपको दिखाता हूँ उधर के साइड से कैसा लगता है। तो गाइस ये है यहाँ का नाइस व्यू, क्या ही मज़ा आ रहा होगा इस। यहाँ पर जाएंगे तो तब आपको दिखाएंगे। ये पूरी इतनी चौड़ी वहाँ तक है, वहाँ पर से भी आ रही है एंड यहाँ पर से भी आ रही है। और ये है पुल। तो गाइस थोड़ा करते हैं यहाँ पे, थोड़ा फोटो वोटो क्लिक करते हैं। तो गाइस अभी मिलते हैं आपको थोड़ा देर पे, और अभी थोड़ा करते हैं हम फोटो शूट और थोड़ा घूमते हैं। तो मिलते हैं आपको थोड़ा देर पे। आपको पुल तो मैंने दिखा दी है एंड बाय बाय। हम जा रहे थे, हमने रास्ते में देखा मोर, और देखो गाइस वो पंख फैला के डांस कर रहा है, क्या कर रहा है पता नहीं। उतना कैमरा अच्छा तो है नहीं क्वालिटी, तो फिर भी दिखाता हूँ आपको थोड़ा बहुत।
ये देखिए गाइस कितना प्यारा लग रहा है मोर। फाइनली गाइस हम सेठी पुल से आ चुके हैं और आए हैं, हमें लग गई थी थोड़ी बहुत भूख, तो भैया की दुकान पे मोमो खाने आए हैं, तो खाते हैं मोमो। गाइस खाते हैं फटाफट से मोमो और फिर चलते हैं घर को।
सजना जी मैनू छੱਡ के नहीं जाना कदी, झूठे वादे सही दिल से निभाना कदी, लंबी रातें सही ख्वाब तो दिखाना कदी, मैं हूँ तारा तेरा चांद बन जाना कदी, परदेसी तेनू जरा जिस्म का शौक नहीं।
यहाँ पे हो रही पेमेंट। फाइनली गाइस मैं दोस्तों के साथ से घूम के घर पे पहुँच चुका था और अब मैंने बनाया खाना, और खाने में दिखाता हूँ आपको क्या क्या बनाया है मैंने। मैंने बनाई मछली की सब्जी, कितनी स्वादिष्ट लग रही है, और इसमें रखे हैं चावल, और अब बनाते हैं रोटी। तो गाइस फाइनली मेरी रोटी बन चुकी है एंड फटाफट से खाना खिलाते हैं एंड खाते हैं। Then उसके बाद मुझे करना है गैस सफाई एंड फिर बर्तन धोने हैं। तो गाइस मिलते हैं आपको थोड़ा देर में, बट आपको पहले अपनी रोटी दिखाते हैं, टेढ़ी मेढ़ी जैसे भी बनी है, थोड़ी जली, पहले दिखाते हैं रोटी, then उसके बाद गाइस आपको मिलते हैं थोड़ा देर पे। तो ये बनाई है मैंने रोटी, थोड़ा जल गई है बट गोल टेढ़ी मेढ़ी जैसे भी बनी है गाइस, कोई बात नहीं। फटाफट से खाना खाते हैं एंड थोड़ा बर्तन साफ करते हैं और गैस साफ करते हैं। तो मिलते हैं आपको गाइस थोड़ा देर पे, अभी के लिए बाय। तो रात का बज चुका है साढ़े दस। तो गाइस मिलते हैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग पे। Thank you so much for watching, bye.